गूट मॉनी क्लास फाइफ, ओके नाओ वी हाव डन दी एक्ससाइज 4.1 और 4.2 जिसमें हमने वैदिक मैट्स के थ्रू माइनस करना सीखा था, अब हम वैदिक मैट्स के थ्रू मल्टिप्लिकेशन करना भी सीखेंगे, ओके, बट मल्टिप्लिकेशन के थोड़े से कॉंसेप् अलग है, सो मल्टिप्लिकेशन करने के लिए सबसे पहले हमें डेवियेशन का एक कॉंसेप्ट सीखना होगा, हमें डेवियेशन निकालना आना चाहिए, अगर हमें वैदिक मैट्स के थ्रू मल्टिप्लिकेशन करना है तो, अब डेवियेशन कैसे निकालता है, वो मैं आप अगर का deviation अगर निकालना हो तो हम कैसे निकालते हैं, हम एक base लेते हैं, base मतलब हम यहाँ पे खड़े हैं, इस base पे, ठीक है 10 base होता है, हाँ नम्मा लाइन में 10 base होगा, जब भी हम deviation निकालेंगे, हम 10 को base लेके चलेंगे, तो यह हमारा base है, okay, suppose करो हमें deviation निकालना है 14 का, तो अगर मैं 10 पे खड़ा हूँ और मुझे 14 पे जाना है, यहाँ पे आना है, तो मैं क्या करूंगा, 1, 2, 3, 4, यह मैं 14 पे आगया यहाँ पे, तो मैंने क्या किया, 4 कदम आगे चला, मतलब 4 कदम plus, आगे चला, मतलब plus, और P से चला, तो minus, तो 4 कदम आगे चला, तो plus, तो 14 का deviation हो गया plus 4 suppose करो मुझे 8 का deviation निकालना है मैं 10 पर खड़ा हूँ मुझे 8 पर जाने तो मुझे क्या करना पड़ेगा मुझे 2 कदम पीछे जाना पड़ेगा okay minus 2 तो इसका deviation minus 2 पीछे मतलब minus 2 कदम तो यह हो गया इसका deviation okay suppose करो मुझे 11 का deviation निकालना है मैं 10 पर हूँ तो मैं क्या करूँगा 11 पर जाने एक लिए एक कदम आगे चलूँगा आगे चलूँगा एक कदम तो इसका हो गया plus 1 और अगर मुझे 10 से 5 पर जानना है तो मैं क्या करूँगा एक दो तीन चार पाँच पीछे चलूँगा पाँच कदम पीछे चलूँगा का मतलब minus और कित्ते कदम 5 तो यह आपका minus 5 हो गया यह deviation इस तरीके से निकलता है और एक्जांपल करके देखते हैं सब्सक्राइब यही नंबर लाइन है 1 to 19 10 हमारा बेस है बेस क्या है हमारा 10 बेस है हमारा 10 ओके तो अगर मुझे 7 पर जाना है 7 का deviation निकालना है तो मैं 10 से 7 पर जाना है तो मैं क्या करूँगा एक दो 3 पीछे चलूँगा 3 कदम पीछे चलूँगा 3 कदम minus 3 deviation हो गया अगर मुझे 13 पर जाना है deviation निकालना है तो मैं क्या करूँगा 1, 2, 3, 30 पर पहुच गया मैं, आगे चलूँगा, आगे का मतलब प्लस 3 कदम, ओके, अगर deviation of 6 निकालना है तो मैं क्या करूँगा, 1, 2, 3, 4, पीछे चलूँगा, 4 कदम, deviation of 19, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, आगे चलूँगा, 9 कदम, तो यह इसे साब से deviation निकल गया, 4 का deviation minus 4, 19 का plus 9, 13 का plus 3, 7 का minus 3, इस तरह किसे, इसका एक और तरीका है, अगर आपको यह number line से, अगर समझ में नहीं आ रहा, deviation कैसे निकालना है, तो एक trick भी होती है, deviation निकालने की, ओके, इसमें trick यह होती है, कि अगर आपसे deviation पूछा गया, suppose 8 का, यह 14 का, यह 4 का, यह 12 का, तो है, तो हम sign decide करेंगे, sign क्या लगेगा, okay, plus लगेगा की minus लगेगा, अगर यह single digit number है, तो minus sign लग जाएगा, और 2 digit number है, जिसे 1 और 4, 2 digits है इसमें, तो यह plus sign लगेगा, 4 में single digit है, तो यह minus sign लगेगा, 12 में अगर 2 digit है, तो plus sign लगेगा, अब इसका आगे number क्या आएगा, वो भ नमबर है 8, हमारा base होता है 10, 10 और 8 में से बढ़ा कौन, 10, 10 minus 8, किताया, 2, यह आपका deviation में गया, यह number है 14, हमारा base क्या है, 10, 14 और 10 में से बढ़ा कौन, 14, तो 14 minus 10, यहापे लिखा answer 4, तो यह हमारा deviation आ गया, 4, ठीक है, 10 और 4 में से बढ़ा कौन, 10, तो 10 में से 4 minus कर देंगे जो answer आएगा, यहाँ लिख देंगे, deviation आ गया, minus 6, 12, 12 और 10 में से बढ़ा कौन, 12 बढ़ा, 12 minus 10 करेंगे, जो भी बढ़ा number होगा, वो इधर लिखेंगे, 12 minus 10, 2, तो यहापका deviation 2 आ गया, ओके, जो भी बढ़ा number है, base हमेशा 10 लेना है, और जो भी बढ़ा number होगा, अगर यह 10 से बढ़ा है, तो इसको minus 10 कर देंगे, अगर यह 10 से छोटा है, तो 10 में से इसको minus कर देंगे, और answer आ जाएगा, sign आपको याद रखने कैसे लगाना है, single digit है, तो minus sign लगेगा, 2 digit है, तो plus sign लगेगा, single digit है, minus sign लगेगा, 2 digit है, plus sign लगेगा, आप deviation को इस तरीके से भी निगा डाल सकते हैं, ओके, इसी बेस पे आपको book में से एक exercise करनी है, which is exercise 4.3, आप वो exercise तो करेंगे ही करेंगे, plus मैं आपको एक पिचर भेज रहा हूं, deviation के sums की, तो वो भी आपको करनी है, ओके, मैं आपको दिखाता हूं, ये, ठीक है, ये deviations, मैंने 18 sums बनाए है, deviation के, total 18 है, तो ये deviation आपको निकालने होंगे, इसकी picture मैं आपको भेज रहा हूं, तो आप exercise 4.3 और ये sheet, दोनों आप मुझे करके भेजेंगे, ओके, पहले हम एक बार deviation सही तरीके से निकालना सीख लें, एक बार हमें deviation आगया सही तरीके से निकालना, तो हम multiplication easily कर लेंगे, ओके, ये step multiplication by Vedic Math में होना बहुत जरूरी है, और ये सही होना बहुत जरूरी है, अगर ये गलत हो गया, तो पूरा multiplication गलत हो जाएगा, तो पहले इसको हम properly सीखेंगे, and then हम further आगे the multiplication के sums करेंगे, ओके, तो first homework आपका ये रहेगा, कि आपको ये सारे deviations सही तरीके से निकालके मुझे भेजने है, मैं shape करूंगा, if everything is okay, आपने सब कुछ सही किया है, तो हम आगे next class में multiplication by Vedic Maths सीखेंगे, okay class, thank you.